स्वागते फ्रेंट्स आप सभी का M.Tekno चैनल में और DRDO MTS की जो रिक्वार्मेंट आ रहे थे फ्रेंट्स तोसी के सलेवस की अकॉडिंग आपको इस वीडियो में क्वेशन आंसर मिलेंगे फ्रेंट्स यानि कि सारे इंपोर्टेंट क्वेशन आंसर रहेंगे यानि कि जनरल इंटेलिजेंट और जनरल अवेरनेस और एक्टिटूट और रिजिनिंग से संबनी इस वीडियो में आपको क्वेशन मिलेंगे फ्रेंट्स और फ्रेंट्स वीडियो अंतक देखना अगर आप अभी तक नए यूजर है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और स दरूर दबा लीजिए ताकि मेरी आनेवाली नेश्टी वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके तो आईए सुरू करते हैं फ्रेंट्स क्वेशन आंसर फर्स्ट क्वेशन भारत में सिचाई का सबसे महतवपूर साधन क्या है तो भारत में जो सिचाई का सबसे मह तो फूर साधन फ्रेंट्स वो नहरे हैं नहरे ही सबसे अधिकतर यूज होती है भारत में सिचाई के लिए तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्सन ए हो जागा फ्रेंट्स नेक्स्ट क्वेशन फ्रेंट्स भारत को अधिकतर किस से कर आई प्राप्त होती है तो भारत को सबसे ज गहरा बंदरगा कौन सा है देश का यानि कि भारत देश का सबसे गहरा पोर्ट पोच गया फ्रेंस इसमें कि कौन सा गहरा पोर्ट है तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्सन यह हो जाएगा यानि कि विसा का पटनम जो है फ्रेंस वो सबसे गहरा बंदरगा भारत का तो इसमें करे बिस परसेंट है वी पर्षण ठीपिटवी की किर्सियोग यह भूमी है तो इसमारेक्ट आंसर आप्सन दी हो जाएगा फ्रेंग्स नेक्स्ट क्रेशन आफ रस कैपिटल किसकी परसिद्ध पुस्तक है तो रस कैपिटल जो प्रेंग्स इसकी रचना काल्स माक्स ने 1866 स्वी में की थी ये पूंजी एवंग पूंजी वाद पर विशलेशन करता यानि ये मजदूर वर्गों को सोसन के मुक्त करने के उपाई इस पुस्तक के अंदर हैं फ्रेंट्स और इस पुस्तक के प्रकासित होने के कुछी पर वर्षों बाद रूस में समाजवादी करांती सुरू हो गई तो उसमें करेक्ट आंसर ओप्सन ए हो जागा कि दास कैपिटल काल्स माक्स की परसिद्ध पुस्तक है नेक्स्ट क्रेंट्स संसद की संयूक्त बैठक की अध्यक्सता कौन करता है जो संसद होती है फ्रेंट्स उसकी जो संयूक्त बैठक होती है उसकी जो अध्यक्सता करता है वो करता है लोग सबा अध्यक्स जो होता है वो संयूक्त बैठक की अध्यक्सता करता है तो इसमें correct answer option C हो जाएगा कि लोग सबा अध्यक्स ही संसत की संयोग तो बैठक की अध्यक्सता करता है Next question friends उजेन का प्राचीन काल में क्या नाम था तो friends इसमें पूछा गया कि उजेन का पहले क्या नाम था तो उजेन का जो पहले नाम था वो अविंति का नाम था यानि कि अविंति का के नाम से उसे जाना जाता था पहले तो इसमें correct answer option A हो जाएगा कि उजेन का प्राचीन काल में अविंति का नाम था Next question फ्रेंटस गेरो हिल्स कहां इस्तित है तो गेरो हिल्स जो है फ्रेंटस बारत के पूरवी राज यह में इस्तित है यहाँ जो गेरो है गेरो जंगल के मैं आदिवासी समाज का निवासिस्तान है इनका और यह छोटे-छोटे प्रवद सिरंखला है इसमें और घने जंगलों और वन जीवनों के रहस्यमे के लिए ये प्रवस्य रंखला जानी जाती है गैरो हिल्स जानी जाती है तो उसमें correct answer option D हो जाएगा कि गैरो हिल्स में गालाई में इस्तित है नेक्स्ट कुश्चन दुनिया का पहला 3D मुद्रित जेट इंजन किस देश ने विक्सित किया था तो दुनिया का जो पहला 3D मुद्रित जेट इंजन था वो ऑस्टिलिया ने विक्सित किया था सबसे पहले तो उसमें correct answer option D हो जाएगा कि ऑस्टिलिया ने दुनिया का सबसे पहला 3D मुद्रित जेट इंजन का विक्सित किया था नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कि तीन से जिसमें भाग जा सकता है तो उसमें correct answer option D है यानि कि 40,6,020 को तीन से विभाज्यक किया जा सकता है तो उसमें correct answer option D हो जाएगा next question है यदि H-O-U-S-E को F-Q-S-U-C लिखा जा सकता है तो C-H-A-I-R को कैसे लिख सकते हैं तो आप Friends figure में देख सकते हैं कि किस परकार H-O-U-S-E को निकाला गया है उसी परकार ठीक C-H-A-I-R को भी निकाला गया आप चेकर सकते हैं दोनों को दिखाया गया Friends figure में आप देख सकते हैं कि किस परकार इनको निकाला गया है तो उसमें correct answer option D हो जाएगा Next question मचली जैसे जल से संबन्दित है वेसे ही चिडिया किस से संबन्दित है मचली जैसे जल से संबन्दित वेसे ही चिडिया आकास से संबन्दित है तो उसमें correct answer option A हो जाएगा कि चिडिया का संबन्द आकास से है Next question जो है friends A B का पुत्र है जबकि B और C एक दूसरे की बहन है उसी प्रकार E C की मा है यदि D E का पुत्र है तो D A का क्या है तो निम्न में से बताना है friends की कौन सा कतन इसका सही है यानि कि D A में A का क्या है तो D A का जो है friends मामा लगेगा तो उसमा correct answer option A हो जाएगा की D A का मामा लगेगा next question friends एक लड़की अपने घर से निकलती है पहले वो 30 मीटर उत्तर पच्छिम दिसा में चलती है और फिर 30 मीटर दक्षिन पच्छिम दिसा में चलती है फिर वो 30 मीटर दक्षिन पूर्व दिसा में चलती है अंत में वो अपने घर की और मोड़ जाती है फिर वो last में friends अपनी घर की और मोड़ जाती है और वो अब पूछा गया कि वो किस दिसा में चल रही है तो वो friends उत्तर पूर्व की दिसा में चल रही है क्योंकि इस टाइम वो उत्तर पूर्व अपने घर की और मुड़ी वी है तो उत्तर पूर्व की और जा रही है तो उसमें correct answer option D हो जाएगा option C हो जाएगा sorry option C हो जाएगा कि उत्तर पूर्व की और चल रही है तो उसमें correct answer option C है friends Thank you friends वीडियो कौन तक देखने के लिए अगर आपको किसी question में कोई doubt लगे तो friends comment box में comment करके जरूर बताना और friends अगर like, share, subscribe जरूर कर लेना friends मिलते हैं friends इसी वीडियो के next part में